हेलो दोस्तों, अगर आप ITI विद्यार्थी हैं और ITI पढ़ कर करके आपका रिजल्ट आ चुका है, आप पास आउट विद्यार्थी हैं, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया जॉब एक आया है जिस पे आप आसानी तरीके से जॉब कर सकते हैं। तो देखिए, जॉब सबसे पहले हम लोग जानेंगे जॉब किस चीज़ का आया है। तो जॉब जो हम लोग का आया है ECIL, ठीक है, ECIL का हम लोग का जॉब आया है, जो कि ये हमें बिना एग्जाम का नौकरी देगा। क्या देगा? बिना एग्जाम का नौकरी देगा, यानी आपके मैट्रिक, आपका मेरिट बेस पे आपका जॉब होगा। तो पूरी जानकारी आप जानने के लिए हमारे वीडियो के अंत तक आप बने रहें और चैनल पे अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, इसलिए कि मैं ऐसे ऐसी वीडियो आप लोग के लिए लाते रहता हूं और जिससे कि आप लोग को लाभ मिले, आप लोग एक सीट पक्का करें और आप अपना जॉब हासिल करें। तो बने रहिए दोस्तों, बारी बारी से मैं टोटल चीज़ दिखाता हूँ, क्या क्या प्रोसेस है, नहीं प्रोसेस है, क्या खोज रहा है, नहीं खोज रहा। और सबसे बड़ी बात कि मैं लास्ट में इसका लिंक भी बताऊँगा, जिस लिंक से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो बने रहिए दोस्तों। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ECIL में जो हम लोग को जॉब जो निकला है वो इम्पोर्टेंट डेट कब से कब तक है, ठीक है। ये एक तारीख से आपका अप्लाई होना शुरू हो चुका है और कब तक अप्लाई होगा, ग्यारह चार, ठीक है, ग्यारह चार तक ये अप्लाई होगा। तो इसका टाइम बहुत कम मिला है और आपको आज पाँच तारीख हो भी चुका है, तो आप लोग जितना जल्द हो सके इसे अप्लाई कर दें। और एग्ज़ाम डेट और एडमिट कार्ड जो है अवेलेबल सुन दिखा रहा है, यानी अभी उसका डेट जारी नहीं हुआ है। जनरल ओबीसी का कोई पैसा चार्ज नहीं लगेगा फॉर्म भरने में, एससी एसटी का भी कोई चार्ज फील नहीं लगेगा, यानी किसी कैंडिडेट को भी फॉर्म भरने में, अप्लाई करने में एक भी पैसा नहीं लगेगा, इतना ध्यान रखिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ तो आप लोग जान चुके हैं। और एक चीज़ मैं आप लोगों को बताता हूँ, जो कि देखिए सीट, यहाँ पे सीट मैं आपको दिखा रहा हूँ, वैकेंसी डिटेल। तो वैकेंसी डिटेल, तो डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप लोग को जो जॉब निकला है वो टोटल सीट कितना है, सोलह सौ पच्चीस सीटें अवेलेबल आप लोग के लिए है। कितना है, सोलह सौ पच्चीस सीटें। तो देखिए कौन कौन से ट्रेड के लिए हैं। ट्रेड हमारा सबसे पहले यहाँ पे देखिए पोस्ट जो हमारा है जूनियर टेक्नीशियन पे हम लोग जॉब करेंगे। दूसरा जो हमारा है इलेक्ट्रिकल मैकेनिक, जो कि आठ सौ चौदह सीट बहुत ज़्यादा सीट है। इलेक्ट्रीशियन में एक सौ चौरासी सीट आपका अवेलेबल है। आपका फीटर में भी बहुत ज़्यादा सीट है, छः सौ सत्ताईस सीटें अवेलेबल है, ठीक है। और एज जो आपका होना चाहिए वो तीस ईयर, यानी तीस साल के बच्चे तक ये भर सकते हैं। एज उनका डेट ऑफ बर्थ इतना तक इकतीस तीन दो हज़ार बाईस तक तीस ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी आपको क्या है फॉर्म में आपको डिटेल में बताऊंगा और उसमें छूट मिलेगा एज में नहीं मिलेगा, ये सारी डिटेल मैं आपको बताऊंगा। तो ये हमारा ट्रेड है, ट्रेड यहाँ देख लीजिए दिया हुआ two year ITI certificate electronic mechanic electrician fitter trade. More detail official notification पे अभी आप जाकर देख सकते हैं। लेकिन ये सारे डिटेल इतना जॉब के लिए हमारे हैं। टोटल मिला के सोलह सौ हमारा पच्चीस सीट हो जाता है। अब आइए नोटिफिकेशन की ओर हम ले चलते हैं, जिसमें सारा डिटेल मैं आपको बताऊंगा कि कब क्या एग्जाम लेगा, नहीं एग्जाम लेगा, क्या उसमें क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन और नहीं चाहिए, तो सारा डिटेल आपको बताता हूँ, पूरा डिटेल आप लोग जानिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग जो जॉब हमारा है ECIL का है, electronics corporation of India limited. ECIL का फुल फॉर्म होता है electronics corporation of India limited, जो कि भारत सरकार परमाणु ऊर्जा विभाग के उद्यम से ये होता है, ठीक है। ये हमारा जो है ये आपका डिटेल है। बाकी मैं देखिए जो मेन मेन चीज़ है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है कि वन ईयर, यहाँ पर से देखिएगा जो दिया हुआ है one year extendable up to three year, यानी एक एक ईयर एक साल से आपका एक्सटेंड कम में हो जाएगा, थ्री साल थ्री थ्री ईयर में हो जाएगा, तीन साल तक हो जाएगा ये। Including the initial term depending on project, यानी डिपेंड करता है प्रोजेक्ट के ऊपर, ठीक है। तो आपका जो देखिए जूनियर, ये आपका जॉब जो हासिल कीजिएगा आप जूनियर टेक्नीशियन के पे आप पद पे जाइएगा, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक चाहिए, इलेक्ट्रीशियन चाहिए और फिटर चाहिए। तीनों का ट्रेड यहाँ पे कितना कितना वैकेंसी है वो सारे दिए हुए हैं। बाकी आपका एज जो है तीस साल तक हो जाना चाहिए। आपको पेमेंट जो मिलेगा वो देखिए, फर्स्ट जो साल होगा ईयर होगा बीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये मिलेंगे, दूसरे साल जो है बाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये मिलेंगे और तीसरे साल जो है चौबीस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये मिलेंगे आपको पर मंथ। यहाँ पे देखिए पीएम दिया हुआ है, यानी पर मंथ आपको इतना मिलेगा, ठीक है। बाकी टी ए डी ए जो भी है ऑफिशियल के ड्यूटी के रूल में आपको जो है मिलेगा वो सब चीज़। और देखिए कितना कितना किस सीट है, एससी में कितना है, एसटी में कितना है, ओबीसी में कितना है, यूआर कितना है, ईडब्ल्यूएस में कितना सीट है। तो ये सारे सीट अवेलेबल हैं और इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे आपको सेंड कर दूंगा, वहाँ से पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर करके देख सकते हैं बढ़िया तरीके से। और पीडीएफ को हमारा टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे में आपका लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाइए, टेलीग्राम पे आप ज्वाइन लीजिए, वहाँ पे हर प्रकार का पीडीएफ आपको अवेलेबल कराते रहते हैं। अब आइए सिलेक्शन के प्रोसेस की हम लोग बात करते हैं, कैसे सिलेक्शन हमारा होगा, ठीक है। देखिए इंटीरियर क्वालिफिकेशन जो सबसे पहले देख लीजिए, क्वालिफिकेशन तो मैं आपको बता दिया कि आपका मैट्रिक और ITI टू ईयर का होना चाहिए, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इलेक्ट्रीशियन और फिटर, ठीक है, तो ये होना चाहिए। और अगर आप अप्रेंटिस किए हैं, अप्रेंटिस किए हुए हैं तो उसमें और आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा, सारा कुछ होगा। अप्रेंटिस का भी सर्टिफिकेट अगर लिए हैं, नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट, तो उससे भी आप लोग को बेनिफिट मिलेगा। अब अगला देखिए कि हमारा सिलेक्शन कैसे होगा।
चाहे एज, अब एज भी आप देख लीजिए, सबसे पहले आता है दूसरा नंबर में आपका दिया है एज का, एस सी एस टी जो भी एज वहाँ पे दिया हुआ है, S C S T O B C P W D E W S जितने भी गवर्नमेंट के रूल होते हैं उस रूल के अनुसार आपको छूट three year, ten year, five year यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, वो आपको मिलेगा। ठीक है, अब आइए मेथड ऑफ सिलेक्शन, कैसे आपका सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे देखिए थ्री नंबर में दिया हुआ process of sorting listing candidate, यानी शॉर्ट लिस्ट जो हमारा होगा सॉर्टेड ट्रेड वाइज, यानी trade wise, category wise, order of merit based on the marks obtained, यानी ट्रेड वाइज, कैटेगरी वाइज आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है, तो और सिलेक्शन जो होगा ITI in the ratio one by four in case tie the candidate with the higher marks in class ten standard shall be the considered, यानी आपका टेन में जितना ज़्यादा मार्क्स रहेगा उतना ज़्यादा होने का संभावना आपका बना रहेगा। ठीक है, उसके बाद बहुत सारी चीज़ देखे जाएगा, कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा, बहुत सारे चीज़ होता है, यानी इसमें आपको एग्जाम नहीं देना होगा। जब एडमिट कार्ड आएगा तो आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आएगा, सारा कुछ के लिए आएगा। यहाँ document verification upon short listing the candidate will be the called of the documents verification Hyderabad through email, यानी आपका मैट्रिक में अगर अच्छा नंबर रहता है तो आपको सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन होने के बाद आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए भेजा जाएगा ईमेल आईडी पे। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कहाँ, हैदराबाद से, और हैदराबाद में जाके आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराना होगा। तो वो आपको देखना होगा, हमेशा मेल चेक करते रहना होगा कि हमारा सिलेक्शन हुआ है नहीं हुआ है ये। और जैसे यहाँ पर सारा चीज़ दिया हुआ है कि verification offer letter will issued the candidate who the found eligible the order merit और insurance of offer letter shall be the passed manner of the requirement, यानी रिक्वायरमेंट के अनुसार आपको जैसा होगा मेल पे आपको भेज दिया जाएगा। उसके बाद क्या है कि आप लोग अप्लाई कैसे करेंगे, कब से कब तक डेट है वो तो मैं बता दिया कि आपका डेट कब से कब तक अप्लाई करने का, तो ये सारी चीज़ है। बाकी और इसमें कुछ नहीं है, रजिस्ट्रेशन करिएगा, सब कुछ कीजिएगा, अप्लाई करिए फॉर्म को। यहाँ पे देखिए फिर एक बार मैं दोहरा दे रहा हूँ, इंपॉर्टेंट डेट जो है एक चार से शुरू हो चुका है, ग्यारह चार तक भराएगा। ठीक है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए उसका डेट अभी जारी नहीं हुआ है, जैसे ही होगा वो आप लोग को भेजा जाएगा, लेकिन एग्जाम नहीं होगा, आपको मेरिट लिस्ट पे सिलेक्शन होगा। तो बहुत बढ़िया है, आप लोग जितना जल्द हो सके इस चीज़ को भरिए। पीडब्ल्यूडी का देखिए कैंडिडेट का जो है चालीस परसेंट उसमें देगा, अवेलेबल रहेगा उन लोग को, जो भी छूट जो सरकारी के अनुसार से जो रहता है वो आपको रहेगा। तो चलिए दोस्तों, आप लोग को समझ में आया होगा। सबसे बड़ी बात कि इसका फॉर्म भरने के लिए लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, हो सकता है शायद तो अगर अवेलेबल हो सकता है तो मैं लिंक दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट जाकर के फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो आप लोग को वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा। थैंक यू, फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय।